हेलो दोस्तों, मैं हूं कुणाल सिंह और आप देख रहे हैं Facts Ahead हिंदी। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दुनिया के बेहद फुर्तीले और खतरनाक सांप के बारे में। दोस्तों, क्या आपको सांपों की खतरनाक प्रजातियों के बारे में पता है? तो आइए आज हम बात करने वाले हैं कुछ ऐसे खतरनाक और फुर्तीले सांप के बारे में जो ज़्यादातर अफ्रीका के जंगलों में पाया जाता है और उस सांप का नाम है Black mamba, जो दुनिया के 10 सबसे जहरीले सांपों में से एक है और यह अफ्रीका में हर साल बीस हजार मौतों का कारण होता है। Black mamba को खौफ का बादशाह भी कहा जाता है। दोस्तों, तो आज के इस वीडियो में हम Black mamba के ऊपर बात करने वाले हैं, जानेंगे शिकार करने के तरीके के बारे में और उसके बारे में कुछ रोचक तत्व। और दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। यह सांप देखने में बहुत ही खतरनाक होता है। यह अन्य सांपों से बेहद फुर्तीला और आक्रामक होता है। इसके रेंगने की गति के मामले में यह दुनिया के अन्य सांपों से बहुत आगे है। यह 20 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से भाग सकता है। यह इतना एग्रेसिव होता है कि यह अपने शिकार को कुछ ही सेकंड में 10 से 12 बार काट सकता है, जिसके कारण शिकार के शरीर में 400 मिलीग्राम तक जहर छोड़ सकता है और यह किसी भी शिकार को मारने के लिए बहुत ही ज़्यादा होता है। और दोस्तों, इसकी दूसरी खास बात यह है कि अपनी यह अपना रंग परिस्थिति के अनुसार बदल सकता है। यानी Black mamba अपने नाम से बिल्कुल अलग है। इसका मतलब यह पूरी तरह से काला नहीं होता, यह अपने नाम से बिल्कुल विपरीत होता है, जबकि ये ब्राउन और ओलिव से लेकर ग्रे शेड के रंग का होता है। इसके मुंह के अंदर का नीला भाग इसे अन्य सांपों से अलग बनाता है। यह जंगल में झाड़ और पेड़ों पर रहना पसंद करते हैं। इसकी लंबाई दो मीटर तक होती है, लेकिन कभी-कभी अफ्रीका के जंगलों में साढ़े चार मीटर तक के लंबे Black mamba भी देखे गए हैं।
इसका एक मिलीग्राम जहर इंसान को मारने के लिए काफ़ी होता है। इसके काटते ही इंसान के आंखों के आगे अंधेरा छा जाता है और ये किसी इंसान को काट ले तो उसकी मौत 15 मिनट से तीन घंटे में हो जाती है। इसके जहर को हटाने के लिए अफ्रीका में एक एंटीडोट तैयार किया गया है, जिसका नाम है एंटीवेनम। Black mamba एक बार में 6 से 25 अंडे देता है और यह अंडे देने के बाद अंडे छोड़कर वहां से चला जाता है। अंडे देने के तीन महीने बाद Black mamba के बच्चे बाहर आ जाते हैं और जिसकी लंबाई 16 से 24 इंच होती है और यह लगभग 11 साल तक जीवित रहते हैं।
आइए दोस्तों, अब हम बात करते हैं इसके शिकार करने के तरीके के बारे में, जो अन्य सांपों से बिल्कुल अलग है।
यह सांप छोटे जीव जंतु का शिकार करना बेहद पसंद करते हैं। Black mamba अपने शिकार का पहले पीछा करता है, फिर उसे काटता है और उसके शरीर में अपना जहर छोड़ देता है। Black mamba तब तक अपने शिकार पर नज़र बनाए रखता है जब तक उसका शिकार पैरालाइज होकर मर नहीं जाता। जैसे ही उसका शिकार पैरालाइज होकर मर जाता है तो वह उसे निगल कर खा लेता है। यह अपने से चार गुना बड़े जीव जंतु को खा सकता है। तो आज के लिए दोस्तों बस इतना ही। मेरा यह वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। Take care, bye bye.